Hey guys, welcome back to my channel Cinematic Review Zone Guess, इस वीडियो में Spider-Man 9 वे हूँ मोवी को explain करने जा रहा हूँ जो 2021 में 17 दिसमबर को इंडिया में release हुई थी आप मैंसे काफे लोगों ने इस मोवी को देखे लिया होगा या नहीं भी देखा है और आप इस spoiler से दूर रहना चाते हैं तो आप इस वीडियो को quit कर सकते हैं लेकिन आप तब भी इस वीडियो को देखना चाते हैं तो चले continue करते हैं तो मोवी Spider-Man Far From Home के post credit scene के बाद से continue करती है जहां Mysterio ने Spider-Man के identity सब के सामने review कर दी थी और जे जुना जेमसन ने भी इसमें कोई कसर नहीं चोड़ी थी सब लग पीटर पार्कर को एक क्रिमिनल की नजर से देख रहे होते हैं पुलीज भी उस पर कड़ी निगरानी रख रही होती है और उसके friends को भी पीटर के identity reveal हो जाने के वज़े से काफी problems face करनी पड़ रही थी जिसमें सबसे बड़ी problem थी उससे और उसके friends को किसी भी college में admission नहीं मिल रहे था इन सारी problem को देखते हैं पीटर पारकर को डॉक्टर स्टेंज की याद आती है और वो सोचता है कि शायद वो उसकी help कर सकते है फिर पीटर डॉक्टर स्टेंज के पास पहुचकर अपनी सारी problem में explain करता है जहां उसके identity वे ले जाने के वज़े से उसके friends और उसके family को काफी सरी मुश्किले face करनी पर रहे थी तो पहले तो डॉक्टर स्टेंज इसे करने से मना करते हैं लेकिन फिर वो इसे करने के लिए मान जाते है तब ही Wong भी वहाँ आता है और डॉक्टर स्टेंज को इस मन्तर को ना पढ़ने के लिए Wong करता है और तब ही मैं बता चलता है कि अब डॉक्टर स्टेंज सॉसर अफ सुप्रीम नहीं है बलके Wong है क्योंकि डॉक्टर स्टेंज फाइफ वियर्स के लिए blip में गायब हो गए थे इन सब के बाद डॉक्टर स्टेंज पीटर को एक ताकाने में लेका जाते हैं और पीटर के अइडेंटिटी इरेस करने के लिए एक मंतर पढ़ना शुरू करते हैं फिर पीटर डॉक्टर स्टेंज से नेड एमज और आंट में को इस मंतर से रिमूफ करने के लिए कहता है जहां डॉक्टर स्टेंज पूरी मैने से इस मंतर को पढ़ रहे थे उन्हें बीच में Ned, MJ और Aunt May को इसमें से रिमूफ करना पड़ता है उसके बाद Peter को Happy क्या दाती है और Dr. Strange से कहते है कि Please Happy को भी इस मंतर से रिमूफ कर दीजे इन सब के बाद Dr. Strange का मंसर काबू हर जाता है और जो मंतर होता है वो गलत हो जाता है और Multiverse के सारे विलन्स इस यूनिवर्स में धिरे-धिरे करके आना शुरू हो जाते है इसका अभी Peter को पता तो नहीं होता है लेकिन उसे और उसके फ्रेंड्स को उसे MIT में एडिमीशन दिलाना होता है और वो इसलिए MIT के head के पास जाता है तो सबसे पहले तो अपने फ्रेंड्स पीट फ्लैश को फोन करता है और फ्लैश उसे बताता है जो MIT की head है वो अभी एरपूड गई है फिर Peter MIT की head को beach traffic में धून कर उन्हें अपनी बात convince करवाने के लिए पूरी कोश कर रहा होता है तभी बीच में Dr. Otto Octavius की entry होती है पीटर और Dr. Otto Octavius की बीच काफी अच्छी fight चलती है जहां पीटर तो कुछ समझ नहीं बाता है कि यह उस पर हमला क्यूं कर रहे हैं लेकिन तब भी अच्छी fight चलती है जहां Dr. Octavius की tentacles पर spider man के suit के कुछ nano particles आ जाते हैं जिसकी वज़े से उनके tentacle spider man के कंट्रोल में आ जाते हैं तभी Dr. Strange अपने magic का यूज करके Dr. Otto Octavius को एक magical gene में बंद कर देते हैं और Peter को बताते हैं कि उस समंदर के गलत हो जाने के वज़े से सारे multiverse के villain धेरे-धेरे करके इस universe में आने लगी है जो Peter Parker को जानते थे फिर Dr. Strange पूछते हैं जहां तुमने किसी और villain को भी देखा था तो फिर तभी Dr. Octavius कहते हैं कि मैंने वहाँ पर green goblin को देखा था लेकिं Dr. Octavius कंफ्यूज थे क्योंकि green goblin काफे साल पहले मर चुगा था तो वो यहाँ क्या हो सकता है उसके बार Dr. Strange बाकी विलन्स को भी पकड़ने के लिए पीटर को कहते हैं ताकि वो उन्हें उनके यूनिवर्स में भेज सके पर पीटर यह सब अकेले नहीं कर सकता था इसलिए वो अपनी मदद के लिए Ned और MJ को पीटर बुला लेता है फिर वो लोग रूम अफ काफी काना के अंदर बैट कर अपना काम शुरू करते हैं यानि मल्टिवर्स से आए विलन्स को पकड़ने का पर कुछ लोग जो इस्पाइडर मैन के हेटर्स थे उन्होंने उसके सूट पर एक ग्रीन कलर का लिक्विड फेक दिया था जिसके और उसका सूट काफी साथ गंदा हो जुका था पीडर अपने सूट को धोने के लिए आंट मे को भी कॉल करता है लेकिन उसका सूट नहीं दूल पाता है इसलिए वो अपने सूट को उल्टा करके पहन लेता है और मल्टि वर्स से आई सारे विलन को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है जहां वो सबसे पहले एक ऐसे जंगल में पहुचता जहां यह लक्टर था और वो इस स्पाइडर मैन को देखते ही उस पे हमला करना शुरू कर देता है जहां उसके मदद करने के लिए स्पाइडर मैन 3 मूवी से आ जाता है सैंड मैन सैंड मैन पीटर से कहता है कि मैं यहां क्या कर रहा हूँ और यह तुम पे हमला क्यों कर जा रहा है एक मैजिकल जेल के अंदर कैद कर रखा था वो सारे विलन एक दूसरे को देखकर काफी ज़दा कंफ्यूस हो जाते है फिर इन सब के बाद हमें ग्रीन गॉब्लिन और नॉर्मन ओस्बोन दिखा जाते हैं जो अपनी second identity से काफी ज़दा परशान हो गए थे इसी वज़े से वो अपना helmet भी तोड़ देते हैं क्योंकि वो दूसरी उनिवर्स से आये थे वो काफी ज़दा confused थे और उन्हें दुबारा वहाँ जाना था तो वो किसी और से help नहीं मांग सकते थे इसलिए वो spider-man के घर पे पहुँझ जाते हैं जहां वो आंट में और पीटर से मिलते हैं पीटर Norman Osborn से कहता है कि आप चिंता मत कीजिए हम आपको आपके उनिवर्स में भेज देंगे लेकिन उसके लिए आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा फिर पीटर Norman Osborn और ग्रीन गॉब्लिन को रिल्म आफ काफी कानर के अंदर लेकर आता है जहां डॉक्टर और टॉक्टेवेस कहता है तुम काफी सार पहले मर चुके रहे हैं फिर तुम यहां क्या कर रहे हो यहां पर यह सरी बाते चली रही थी फिर उन सब विलन को आपसे पता चलता है कि वो जब अपने उनिवर्स में बरने वाले थे तभी वो यहां पर टेलिपोर्ट होकर आ गए हैं और वो अगर दुबारा अपने उनिवर्स में जाते हैं तो उनकी दुबारा मौत हो जाएगी पीटर को जेमेटरी भुज़ता पसंद होती इसलिए वो सभी वहां जितनी भी चीज़े थी उनका पीटर अच्छी से जेमेटरीकल फॉर्म में यूज़ करके डॉक्टर स्रेंज को हरा देता है और एक बॉक्स जिसके अंदर मन तुरता है उसे अपने साथ लेकर वापस आज़ता है और फिर उन सभी विलेंस से कहता है कि मैं तुम्हें बचाना चाहता हूँ तुम मेरे साथ कॉपरेट करो और जब तुम अपनी यूनिवर्स में जाओगे तब सब कुछ अलगी होगा तुम एक नॉर्मन लाइफ जीप आओगे तब पीटर को याद आता है कि हैपे घर में एक ऐसी मशीन है जो सब कुछ बना सकती है इसलिए पीटर उन सारे विलेंस को लेकर हैपे घर पहुच जाता है जहां सबसे पहले डॉक्टर ओर्टर ओक्टेवेस से स्टार्ट करता है डॉक्टर ओर्टर ओक्टेवेस के सर के पीछे जो चिप थी सबसे पहले वो उसे ठीक करता है जो उनके टिंटिर्स हो कंटोर किया करती थी उसकी बाद नमबर रहता है एलेक्टर का जहां पीटर एलेक्टरों के लिए एक ऐसा डेवास बनाता है जो उसकी अंदर की जितनी में एनर्जी हुझा से कंज्यूम कर गए एक नॉर्वाल हुमें बना सके लेकिन इन सभी के बीच में नॉर्वान ऑस्बोन की दूसरे एडिनिटी सारे किये कराई पर पानी फिर देती है और नॉर्वान ऑस्बोन इलेक्टरों से कहाता है कि हम भगवान हमें किसी के सामने जुकने के जरूरत नहीं और जो ताकते हैं यह हमारा खुशकिस्मति है नहीं कोई दर्द इन सभी के बाद नॉर्वान ऑस्बोन हैपी के अपार्टमेंट में एक बॉम गिरा देता है जिसके वज़े से वहां आंट में की देत हो जाती है इसके बाद सीन शिफ्ट होता है नेट और एमजे पर जिन लग रहा था कि पीटर को हमारी मदद के जरूरत है इसलिए नेट डॉक्टर स्रेंज की मैजिकल रिंग से जिससे वो पोर्टल खुला करते थे उसे पहन कर खुलता है तो उसके अंदर अमेजिंग स्पाइडर मैन का पीटर पार्कर यानि एंडू कार्फिट आ जाता है जिसका सभी को इंतजार था इसके बाद जो नेट होता है वो दूसरा पोर्टल खोलता है और उसके अंदर से स्पाइडर मैन मूवी से टोबी मेकवायर का स्प जार के एक मशिन का यूज करते हैं सभी एंडिडोर बनने के बाद तीनों स्पाइडर में अपने काम पे लग जाते हैं जहां वो डेली ब्यूकल को कंटक्ट करके सभी विलन्स को स्टैच्व लेबर्टी के एर भी बुलाते हैं और अपना प्लैन को करना शुरू करते हैं तीनों स्पाइडर में एक करके अपने साभी विलन्स को ठीक करना शुरू कर देते हैं तब भी डॉक्टर स्ट्रेंज भी वहां पहुचते हैं और नेर्डो ने समझाता है कि पीटर अपने प्लैन में सक्सेस्फुल हो रहा है तो आप पिलीस उसे इंटरप्ट ना करें बी उसी बीच नॉर्मन ओसबर्न टोबे में कवाय वाले पीटर को भी पीछे से एक चाकू जैता है वहां इंजर्ट हो जाता है इसी बीच टॉम ऊइलंड वाला पीटर पारकर नॉर्मन ओसबर्न का एंटिडोत का यूज़ करते हुए उससे नॉर्मल होИमन मना दिता है इन ज दॉक्टर स्ट्रेंज की वहां आते हैं और पीटर से कहते हैं कि तुम्हारे विलन्स धीरे-धीरे करके इस यूनिवर्स में आना स्टार्ट हो रहे हैं तो पीटर कहता है कि अगर आप वही मंदर दुबारे से पढ़े जिसके वज़े से सभी लोग मुझे भोल जाए सभी सभ पर कोई भी मुझे याद ना रख तो इससे काम बन सकता है या नहीं तो डॉक्टर स्ट्रेंज करते हैं हां काम बन जाएगा फिर अपना मंतर पढ़ना स्टार्ट करते हैं और सभी विलन्स और स्पाइडर में उसको अपने उनिवर्स में दुबारा भीज देते हैं और इस इसके बाद पीटर अपनी आंट की ग्रेव में जाता है और वहीं उसे हैपी होगर मी मिलता है और हैपी पूछता है कि तुम इन्हें कैसे जानते थे फिर पीटर कहता है कि मैं इन्हें स्पाइडर में से जानता था फिर हैपी भी यही कहते है कि मैं इन्हें स्पाइडर में से ही जानता था इन सब के बाद ये पिचर खतम हो जाती है अब मूवी के अंदर दो पोस्करड़ेट सीन जहें सबसे पहले पोस्करड़ेट सीन के अंदर हमें एडी ब्रॉक का वैनम दिखाया जाता है जो एक बार में बैठकर जो भी कुछ पांच सल पहले हुआ था कि सब ल जदा बड़ा रूल प्ले करने वाला है इसके बाद हमें पीटर पारकर दिखाया जाता है जो अपने नए सूट के साथ नियुएक शायर के अंदर स्विंग करता हुआ क्राइम से लड़ रहा होता है इसके बाद हमें दूसरे पोस्करड़ेट सीन के अंदर डॉक्टर स्ट